यह अलजबरा का अपना सेकंड पार्ट है। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने एक से पच्चीस तक क्वेश्चन किए थे और इसमें हम लोग छब्बीस के आगे का जो सवाल है वो करेंगे। ठीक है, ये हम लोग का अलजबरा का PRACTICE SESSION चल रहा है। आइए अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस। छब्बीस नंबर में बताया गया कि एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का जो वैल्यू है वो पाँच के बराबर है और आपसे पूछा जा रहा है एक्स प्लस थ्री का whole cube plus one by x plus three का होल क्यूब। अगर हम इसे देखें तो यह आपका a cube plus one by a cube के फॉर्मेट पर है। ठीक है, और इसका वैल्यू हम तब निकाल सकते हैं जब मुझे a plus one by a का वैल्यू मालूम हो। ठीक, तो अगर मान लो कि अगर a plus one by a का वैल्यू k हो तो इस केस में a cube plus one by a cube का जो वैल्यू है वो k cube minus three k हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ से हमने समझा कि ये वाला वैल्यू हम तब निकाल सकते हैं, हाँ तो यहाँ पर देख लो इसका वैल्यू हम तब निकाल सकते हैं जब मुझे मालूम हो x plus three plus one by x plus three का वैल्यू। अब इसके लिए हमें क्या करना होगा, तो x प्लस थ्री एलसीएम ले लेते हैं। तो यह हो गया यहाँ पर x प्लस थ्री का होल स्क्वायर प्लस वन। अब x प्लस थ्री का होल स्क्वायर को ब्रेक करेंगे तो यह होगा x square plus six x plus nine plus one divided by x plus three. अब इसे आगे सॉल्व करके लिखेंगे x square plus six x plus ten divided by x plus three. अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन में वैल्यू दे रखा है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का वैल्यू पाँच, तो यहाँ से हमने निकाला कि एक्स स्क्वायर का जो वैल्यू है वो हो जाएगा फाइव माइनस एक्स। तो अब हम इस एक्स स्क्वायर के बदले वैल्यू पुट करेंगे फाइव माइनस एक्स। तो अब ये देख लो five minus x plus six x plus ten divided by x plus three. तो सिक्स एक्स माइनस एक्स ये हो गया five x plus fifteen divided by x plus three. अब यहाँ पर ऊपर वाले नोमिनेटर पार्ट से अगर हम पाँच कॉमन कर लें तो यह बन जाएगा five x plus three divided by x plus three. X plus three से एक्स प्लस थ्री कैंसिल हो गया तो ये आया आपका पाँच। तो अभी हमने देखा कि ये जो टर्म है आपका x plus three plus one by x plus three, इसका जो वैल्यू है वो पाँच है। तो और हमें निकालना था x प्लस थ्री का whole cube plus one by x plus three का होल क्यूब, तो इसका जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा के क्यूब माइनस थ्री के, यानी पाँच का क्यूब माइनस तीन गुना पाँच। पाँच का जो क्यूब है वो हो जाता है एक सौ पच्चीस, पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस और उसमें से अगर हम पंद्रह सब्ट्रैक्ट कर दें तो वह होगा आपका एक सौ दस। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर छब्बीस को किया। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सत्ताईस।
ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, हाँ यहाँ पर दिया हुआ है x का पावर चौबीस plus one divided by x का पावर बारह बराबर सात, और आपसे पूछा जा रहा है x का पावर बहत्तर plus one divided by x का पावर छत्तीस का मान। तो यहाँ पर इसे हम लोग ब्रेक करते हैं, तो अगर x के पावर बारह से अगर नोमिनेटर में हम भाग दे दें तो इसे लिखा जा सकता है x का पावर चौबीस बटा x का पावर बारह प्लस वन बाई एक्स का पावर बारह इज इक्वल टू सेवन। अब हम लोग यहाँ से देखो ये x के पावर बारह से जब इस पार्ट को सॉल्व करेंगे तो यह हो गया आपका x का पावर बारह प्लस वन बाई एक्स का पावर बारह और इसका जो वैल्यू है वो सेवन आ गया। अब जो हमसे पूछा गया वो देख लो, तो पूछा जा रहा है आपसे x का पावर बहत्तर plus one divided by x का पावर छत्तीस। अब हम इस x के पावर छत्तीस से नोमिनेटर में भाग दे दें तो यह हो जाएगा x का पावर छत्तीस प्लस वन बाई एक्स का पावर छत्तीस। ठीक, तो अब हमने यहाँ पर गौर किया तो पता चला क्या कि यहाँ पर पावर जो दिया था वो x का पावर बारह है और जो पूछा जा रहा है उसमें पावर छत्तीस है। तो यहाँ पर जो पावर है, जो पावर है वो तीन गुना हो जा रहा है। तो बिल्कुल इसी के फॉर्मेट पर जैसे अगर a plus one by a का वैल्यू k हो तो पावर तिगुना यानी a cube plus one by a cube का जो वैल्यू है वो हो जाएगा k cube minus three k। ठीक, तो इस केस में जो वैल्यू होगा मेरा सेवन का cube minus three into seven और सेवन का जो क्यूब है वो होता है तीन सौ तैंतालीस माइनस इक्कीस और तीन सौ तैंतालीस में से जब हम इक्कीस को माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा आपका तीन सौ बाईस। तो इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को किए। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। चलो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में बोला गया कि x square minus three x plus one का वैल्यू जीरो है और आपसे पूछा जा रहा है x square plus x plus one by x plus one by x square. अब यहाँ पर हम लोग देखो, यहाँ पर देखना कि यह है आपका x plus one by x, ठीक, और ये जो टर्म है एक है x square plus one by x square. तो हम पीले वाले को एक तरफ कर लेते हैं तो ये हो गया x square plus one by x square और जो सेकंड टर्म है मेरा वो हो गया आपका x plus one by x. अब मान के चलो कि अगर x plus one by x का वैल्यू k मालूम हो तो x square plus one by x square का जो वैल्यू है वो हो जाएगा k स्क्वायर माइनस टू।
तो अब हमें जो फोकस करना है इस x plus one by x term पर, कि अगर x plus one by x का वैल्यू मालूम हो जाए तो हम दोनों वैल्यू निकालेंगे। तो अब आते हैं जो क्वेश्चन दिया हुआ है उस पर। यहाँ पर है क्या कि x square minus three x plus one is equal to zero. इस टाइप के क्वेश्चन कई सारे हम लोग कर लिए। इसमें करते क्या है कि हम लोग एल एच एस और आर एच एस में एक्स से डिवाइड कर देंगे। तो जो पहला टर्म है वो मेरा बन गया एक्स, थ्री एक्स में एक्स से डिवाइड करेंगे तो थ्री बन जाएगा, plus one by x is equal to zero. अब ये माइनस थ्री को हम आर एच एस में भेज देते हैं, तो यह हो गया आपका x plus one by x is equal to three, और इसी को हम लोगों ने के माना, ठीक। तो ये जो आपका के है, के का वैल्यू थ्री आ गया और के स्क्वायर माइनस टू का value three square minus two, और बीच में प्लस का सिंबल, तो नौ यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर टू होगा, हाँ, तो नौ माइनस दो प्लस थ्री, तो ये आ जाएगा आपका सात, सात तीन दस, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस किया। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। हाँ, यहाँ देख लो, यहाँ पर दिया हुआ है आपका कि a square minus four a minus one is equal to zero, और पूछा जा रहा है a square plus one by a square plus three a minus three by a. तो अब हम लोग जो क्वेश्चन पूछा गया उसको देख लो। तो ये तो पता है a square plus one by a square है, और ये जो सेकंड वाला जो टर्म दिख रहा है इसमें से अगर हम ए को कॉमन कर लें, अगर इसमें से अगर हम तीन को कॉमन कर लें तो यह बन जाएगा three a minus one by a. तो अब हमें टारगेट क्या करना है कि किसी तरह से a minus one by a का वैल्यू निकाल लें। अगर a minus one by a का वैल्यू के आ जाए तो उस केस में a square plus one by a square का जो वैल्यू होगा वो होगा के स्क्वायर प्लस टू। आपको याद रखना था कि यहाँ पर अगर ये माइनस है तो इस केस में ये जो वैल्यू होगा वो प्लस हो जाता है। अब हम लोग देखते हैं, यहाँ पर देखो जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें है a square minus four a minus one is equal to zero. पिछले क्वेश्चन के जैसा इस बार भी हम ए से एल एच एस और आर एच एस में डिवाइड करेंगे। तो पहला टर्म ए बन गया, सेकेंड टर्म फोर बन गया, third term one by a बन गया इज इक्वल टू जीरो। अब हम इस माइनस फोर को हम आर एच एस में सेंड कर देंगे तो a minus one by a is equal to four. तो अब यहाँ पर देख लो कि इस टर्म का वैल्यू पता हो गया मुझे कि तीन गुना चार, और ये स्क्वायर वाले टर्म का वैल्यू निकालना है और ये वाला टर्म माइनस वाले टर्म मुझे मालूम है, तो हम फार्मूला यूज करेंगे के स्क्वायर प्लस टू, यानी चार का स्क्वायर प्लस टू। अब यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि चार का स्क्वायर प्लस टू, चार चौका सोलह प्लस दो और प्लस ये थ्री इंटू फोर और तीन गुना चार को लिख सकते हैं बारह, सोलह दो अठारह और अठारह बारह तीस ही आ गया।
ठीक, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी किए। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी को करने के पहले एक फार्मूला है वो आपको समझाता हूँ। जैसे ये है फार्मूला आपका a plus one by a का वैल्यू रूट थ्री दे रखा हो, ठीक। तो इस केस में आपको याद रखना है कि a cube plus one by a cube का जो वैल्यू है वो जीरो होता है, और साथ ही ये भी याद रखना है कि ए का पावर सिक्स प्लस वन का वैल्यू जीरो, या आप याद रख सकते हैं कि ए का पावर जो सिक्स है उसका वैल्यू माइनस वन होता है। और ऐसा क्यों होता है आइए उसे समझते हैं। तो यहाँ पर आपका a plus one by a is equal to root three. अब हम दोनों तरफ क्यू कर देते हैं, एल एच एस और आर एच एस दोनों तरफ क्यू कर दिए। तो ए प्लस बी का अगर होल क्यू का अगर फॉर्मूला आपको याद है तो यहाँ से आप बोल सकते हैं a cube plus b cube plus three a b into a plus b, और इसी फॉर्मूले पर हम इसे ब्रेक करेंगे। तो आइए ब्रेक करते हैं इसे। तो फर्स्ट टर्म का क्यू प्लस सेकेंड टर्म का cube plus three into first term into second term into first term plus second term is equal to, अब आर एच एस का क्यू करो तो रूट थ्री का अगर हम क्यू करते हैं तो यह आ जाएगा थ्री रूट थ्री। अब ये देख लो ए से ए कैंसिल हो गया और यह जो a plus one by a है इसके जगह पर हम यूज कर सकते हैं अब रूट थ्री। तो यह बन गया a cube plus one by a cube plus three root three is equal to three root three. अब ये थ्री रूट थ्री से थ्री रूट थ्री कैंसिल हो गया तो यह होगा a cube plus one by a cube is equal to zero. तो अब आपको याद रखना है कि अगर a plus one by a का जो वैल्यू है वो रूट थ्री है तो उस केस में a cube plus one by a cube का जो वैल्यू है वो जीरो होगा। अब हम यहाँ से रिलेट कर सकते हैं, अगर हम ए क्यू अगर एलसीएम ले लिए तो यह हो गया आपका ए का power six plus one is equal to zero. A cube को दूसरे तरफ ले गए तो ए क्यू ए का power six plus one is equal to zero, या फिर आप यहाँ से आगे रिलेट करेंगे तो यह होगा ए का power six is equal to minus one. तो अब हम क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन में आपका है कि x plus one by x का जो वैल्यू है रूट थ्री है, तो आपको यहाँ से समझ जाना था कि x का पावर जो सिक्स होगा वो माइनस एक के बराबर होगा। अब यह जो क्वेश्चन है, अब क्वेश्चन को देख लो, यहाँ पर है माइनस एक्स का पावर सिक्स, ये भी है x का पावर सिक्स, और x का पावर जो सिक्स है उसका जो वैल्यू हम निकाले माइनस वन निकाले, तो इस x के पावर सिक्स के जगह पर हम माइनस वन रखेंगे, इस टर्म के भी जगह पर माइनस वन रखेंगे, तो यह हो क्या जाएगा आपका माइनस वन Minus minus one plus two. अब माइनस वन से माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, यानी आपका जो आंसर है वो टू हो जाएगा। तो आपको बस ये फार्मूला याद रखना था। इस फार्मूले को एक बार फिर से लिख देता हूँ। फार्मूला है आपका कि अगर x plus one by x का जो वैल्यू अगर रूट थ्री हो तो इसके क्यूब वाले term x cube plus one by x cube का जो वैल्यू है वो जीरो हो जाता है। ये फार्मूला आपको याद रखनी है। अब इसी के आधार पर और कुछ क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जैसे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देख लो। अभी जो हम लोग फार्मूला पढ़े थे उसमें क्या था कि अगर x plus one by x का जो वैल्यू है वो रूट थ्री है तो आपको याद रखना है कि x cube plus one by x cube का जो वैल्यू है वो जीरो होगा। और ठीक इसका वाइस वर्सा भी आपको याद रखना है। वाइस वर्सा मतलब कि अगर ये टर्म दिया हो कि x cube plus one by x cube का जो वैल्यू है वो जीरो, तो उस केस में x plus one by x का जो वैल्यू है वो रूट थ्री हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन में बोला गया है कि x cube plus one by x cube का जो वैल्यू है वो जीरो है। तो हम यहाँ से अब रिवर्स याद करेंगे कि जब क्यूब वाले टर्म का वैल्यू जीरो तो सिंगल पावर वाले का जो वैल्यू होगा वो हो जाता है रूट अंडर थ्री। अब यहाँ पर देख लो क्वेश्चन में, क्वेश्चन में दिया गया था कि x plus one by x का पावर चार, और यह जो x plus one by x है इसी का वैल्यू हमने अभी रूट थ्री निकाला, तो यहाँ से ये हो जाएगा रूट थ्री का पावर चार, और रूट थ्री को अगर हम चार बार आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो यह आ जाएगा नौ। ठीक, तो इस तरह से हम क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कर लिए। आपको बस दो ही बात याद रखनी थी कि x plus one by x अगर रूट थ्री हो तो x cube plus one by x cube का जो वैल्यू है वो जीरो होगा, और साथ ही x का पावर सिक्स प्लस वन का जो वैल्यू है वो जीरो हो जाएगा। और इसका हम रिवर्स भी याद रखेंगे कि अगर क्वेश्चन में x के power three plus one by x के पावर थ्री का वैल्यू जीरो दे रखा हो तो यहाँ से हम बोलेंगे कि x के power one plus one by x का power one is equal to root under three. अब हम लोग देखेंगे question number thirty two. Question number thirty two में बोला गया कि x plus one by x का वैल्यू रूट थ्री है, x plus one by x है जो रूट थ्री के इक्वल है। तो यहाँ से हमने रिलेट किया कि x cube plus one by x cube का जो वैल्यू है वो जीरो होगा, और एक स्टेप और आगे बढ़ें तो मुझे पता चला कि x का पावर सिक्स प्लस वन का जो वैल्यू है वो जीरो हो जाएगा। अब पूछा जा रहा है आपसे कि x का पावर 18 प्लस x का पावर 12 प्लस x का पावर 6 प्लस वन, इसका वैल्यू क्या होगा। अब यहाँ पर देख लो कि अगर हम ये फर्स्ट दो टर्म में से x के पावर 18 प्लस अगर x का पावर 12 की बात करें तो इसमें से हम x का पावर 12 कॉमन करते हैं। तो अगर हम 12 कॉमन किए तो यह बच जाएगा x का power six plus one plus, और ये वाला देख लो थर्ड टर्म और फोर्थ फोर्थ टर्म को, तो यह है आपका x का पावर सिक्स प्लस वन। और अभी अभी हमने निकाला कि x के पावर सिक्स प्लस वन का जो वैल्यू है वो जीरो है, तो इस वाले टर्म का वैल्यू जीरो और ये जो टर्म दिख रहा है x के पावर सिक्स प्लस वन ये भी हो गया जीरो। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि x के पावर बारह गुना जीरो प्लस जीरो, और जीरो से किसी में गुना करो और जोड़ो तो आपका रिजल्ट जीरो रहेगा। तो हमने इस तरह से क्वेश्चन नंबर बत्तीस को किया। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। ठीक है, देखो थर्टी थ्री भी बिल्कुल वैसा ही है, बस थोड़ा सा स्ट्रक्चर इसका लेंदी हो गया है। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन देखिए तो यह है x cube into three by x cube minus root under three is equal to root three by x का पावर क्यू, और आपसे पूछा जा रहा है x का पावर चौवन प्लस x का पावर छत्तीस प्लस x के पावर अठारह प्लस वन का वैल्यू क्या होगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि ये जो मेरा क्वेश्चन एक्स क्यू है तो एक्स क्यू से इस वाले टर्म और इस वाले टर्म में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करेंगे अगर हम पहले वाले में तो एक्स क्यू से एक्स क्यू कैंसिल हो जाएगा और केवल थ्री बचेगा। अगर सेकंड में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा x cube into root under three बराबर आर एच एस का term root three by x cube. अब हम क्या करेंगे कि इस x cube minus root under three है इसे हम आर एच एस में लेकर चले जाते हैं, तो यह बन जाएगा आपका थ्री बराबर root three by x cube plus root under three x cube. अब हम क्या करेंगे कि आर एच एस का जो रूट थ्री है और एल एच एस का रूट थ्री है उसे कैंसिल करेंगे। तो यहाँ पर देखो रूट थ्री रूट थ्री और थ्री में से एक रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से बचा क्या कि x cube plus one by x cube का जो वैल्यू है वो रूट थ्री आ गया। और ये जो रूट थ्री है यहाँ से आपको कुछ याद आना चाहिए कि अगर रूट थ्री आ रहा हो तो तीन पावर वाले टर्म का जो वैल्यू है वो जीरो होगा। तीन पावर कहने का मतलब कि हमने एक फार्मूला पढ़ा था कि अगर a plus one by a का जो वैल्यू है वो रूट थ्री है तो इसका तीन पावर, जैसे क्वेश्चन में a का पावर वन है तो a के पावर तीन प्लस a के पावर तीन का जो वैल्यू है वो जीरो होगा। और अगर हम समझे जैसे कि अगर a के power two plus one by a के पावर टू का वैल्यू अगर रूट थ्री हो तो इस बार a के पावर सिक्स, a के पावर सिक्स कहने का मतलब कि देखो जो दिया हुआ है उसमें टू पावर है और फार्मूले के आधार पर पावर को तिगुना होना है तो दो का तिगुना छः हो गया। तो अब हम याद रखेंगे कि a के power six plus one by a के पावर सिक्स इसका जो वैल्यू है वो जीरो हो जाएगा। तो इसी तरह से इस बार भी इस केस में भी आपको ध्यान में रखना है। जैसे यहाँ पर रूट थ्री आया तो रूट थ्री के साथ ही आपको ध्यान में आना चाहिए कि पावर जैसे अगर हम ट्रिपल करते हैं, जैसे यहाँ पर पावर है आपका x का पावर थ्री तो थ्री का तिगुना, तो तीन का तिगुना हो गया नौ, x का पावर नौ प्लस वन बाई एक्स का पावर नौ, इसका वैल्यू जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो यह हमने निकाला कि x के पावर नौ प्लस वन बाई एक्स के पावर नौ का वैल्यू जीरो। अब हम यहाँ से रिलेट करेंगे क्या, अगर हम दोनों तरफ एल एच एस और आर एच एस में x के पावर नौ से मल्टीप्लाई कर दें तो x के पावर नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा x का पावर अठारह plus one is equal to zero. तो अब इसी पॉइंट को हम आगे यूज करेंगे। देखिए अब यहाँ पर क्वेश्चन बोला गया कि x के पावर चौवन प्लस x के पावर छत्तीस प्लस x के पावर अठारह प्लस x के पावर वन। अगर हम फर्स्ट दो टर्म में से अगर हम x का पावर छत्तीस कॉमन कर लें तो यह बच जाएगा x का पावर अठारह प्लस वन प्लस लास्ट दो टर्म को लिख लो x का पावर अठारह प्लस वन, और अभी अभी मैंने x के पावर अठारह प्लस वन का जो वैल्यू है वो जीरो जीरो निकाले, तो ये जो टर्म दिख रहा है इसके जगह पर वैल्यू जीरो होगा और सेकंड वाले टर्म के भी जगह पर वैल्यू जीरो होगा। और जीरो में किसी से मल्टीप्लाई कर दें तो जीरो और ये प्लस जीरो तो जीरो प्लस जीरो यह जीरो होगा। तो इस तरह से हम लोग ने क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री किए। अब हम लोग देखेंगे अपना next question, question number thirty four. ये देखो क्वेश्चन थर्टी फोर, इसमें बोला जा रहा है क्या कि x square plus y square plus two x plus one is equal to zero, और आपसे पूछा गया है x का पावर इकतीस प्लस वाई का पावर पैंतीस। तो मैं जहाँ जहाँ हाईलाइट करता हूँ उसे देखना, ये है एक्स स्क्वायर, ये है टू एक्स और plus one, x square plus two x plus one, और यह है क्या, तो यह है आपका x plus वन का होल स्क्वायर। अब जो बच गया, कौन बच गया, तो बाई स्क्वायर, तो बाई स्क्वायर को हम अलग से लिख लेंगे, तो plus y square is equal to zero. और यहाँ से आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि जीरो कब पॉसिबल है, तो जीरो दो ही केस में आता है, या तो आप जीरो और जीरो को ऐड करते हो तब जीरो आता है, या फिर एक संख्या जितना पॉजिटिव है और मतलब कि दो बराबर संख्या को आप घटाते हैं तब जीरो आता है। जैसे चार में से अगर हम चार को माइनस करें जीरो आएगा, दस में से दस को माइनस करें जीरो आएगा। या फिर अगर हम इसके अलावा अगर कोई और केस लें तो उस केस में जीरो पॉसिबल नहीं है। ठीक, तो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि जीरो आने का मतलब क्या है कि ये जीरो तब आएगा जब दोनों क्या हो, एक दूसरे के बराबर हो और निगेटिव हो। पर यहाँ पर क्या है कि निगेटिव तो पॉसिबल है ही नहीं। जैसे कि अगर हम किसी का स्क्वायर कर दें तो स्क्वायर वाला जो टर्म होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है। तो इस केस में यह तभी पॉसिबल है जब दोनों का दोनों टर्म जीरो हो। ठीक, दोनों इक्वल पॉसिबल था पर इक्वल के साथ ही साथ इसे एक दूसरे का साइन निगेटिव होना चाहिए था, मतलब एक का साइन दूसरे के साइन के अपोजिट। पर यहाँ पर पावर दो होने की वजह से दोनों का दोनों पॉजिटिव बन जाएगा। तो यह जो सेकंड मेरा जो कंडीशन था वो इस पर लागू नहीं होगा। तो अब पहले वाले कंडीशन के अनुसार अगर हम बात करें तो पहला भी टर्म जीरो होना है और सेकंड टर्म भी जीरो होगा। तो x plus one का जो होल स्क्वायर है वो भी आपका जीरो के इक्वल। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि x का जो वैल्यू है वो माइनस वन होगा और जो सेकंड वाला टर्म y square है उसे भी जीरो होना है, तो y का भी जो वैल्यू है वो जीरो हो गया। तो अब इन्हीं दोनों का यूज करके हम क्वेश्चन को क्वेश्चन में पुट करेंगे। तो यह x के पावर इकतीस और x का वैल्यू आया आपका माइनस वन, तो माइनस एक पर पावर इकतीस प्लस y का वैल्यू जीरो है तो आ गया जीरो पर पावर पैंतीस और माइनस वन पर कुछ माइनस वन पर अगर यहाँ पर ये ऑड पावर है तो ऑड पावर के केस में माइनस का जो वैल्यू रहेगा वो माइनस ही रह जाएगा और एक पर अगर इकतीस पावर है तो माइनस वन हो गया, प्लस जीरो पर पावर पैंतीस और जीरो पर कुछ भी पावर हो वैल्यू इसका जीरो ही होगा, तो माइनस वन प्लस जीरो यह हो गया आपका माइनस वन। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। अब यहाँ से थर्टी फाइव से आगे का जो भी क्वेश्चन है वो सारा एक ही पैटर्न पर लगभग है। ठीक है, मान के चलो दस क्वेश्चन के आसपास सब एक ही पैटर्न पर ये फॉलो करेगा। अब हम लोग देखेंगे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कौन सा था, थर्टी फाइव। हाँ चलो, तो थर्टी फाइव करने से पहले एक फॉर्मूला है वो आपको पहले बता देता हूँ। जैसे अगर a plus one by A का वैल्यू k दिया हो, a plus one by A का वैल्यू k दिया हो, अगर हम दोनों तरफ देख लो स्क्वायर करते हैं तो दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, a square plus one by A square plus two into a into one by A is equal to k square. अब हम यहाँ से रिलेट कर देंगे क्या, ए से ए कैंसिल, तो a square plus one by a square का जो वैल्यू है वो हो जाता है के स्क्वायर माइनस टू। तो आपको याद रखना है कि अगर a plus one by a अगर के के बराबर हो तो a square plus one by a square का जो वैल्यू है वो हो जाएगा के स्क्वायर माइनस टू। ठीक, तो अब यहाँ पर देख लो क्वेश्चन जो गिवन है वो है three x plus one by three x का वैल्यू एट, और आपसे पूछा जा रहा है क्या कि nine x square plus one by nine x square का वैल्यू क्या होगा। तो अब हम लोग यहाँ से क्या देखें कि यह जो नाइन एक्स स्क्वायर है वो है क्या, तो थ्री एक्स का whole square plus one by three x का होल स्क्वायर। ठीक, तो अब हम यहाँ से क्या ऑब्जर्व किए कि इस टर्म का वैल्यू हम तब निकाल सकते हैं जब मुझे क्या मालूम हो, तो three x plus one by three x का वैल्यू, और इसका वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है एट, तो इस केस में जो रिजल्ट होगा वो हमें यूज करना है के स्क्वायर माइनस टू। तो के स्क्वायर माइनस टू, के के जगह पर अब पुट आठ हम कर देंगे, तो आठ का स्क्वायर माइनस टू और आठ का स्क्वायर चौंसठ, चौंसठ में से जब दो जाएगा तो यह हो जाएगा बासठ। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। आगे का जो भी क्वेश्चन है बिल्कुल वैसा ही है। देखो यहाँ पर बस आपको ऑब्जर्व क्या करना है कि यहाँ पर यह है x का पावर तीन और इसी का ठीक रेसिप्रोकल जो पूछा जा रहा है उसमें देख लो पावर डबल हो गया। पावर डबल का मतलब कि यहाँ पर पावर है आपका एक्स क्यूब और जो पूछा जा रहा है उसमें पावर हो गया सिक्स, तो थ्री से सिक्स हो गया, थ्री से सिक्स होने का मतलब पावर डबल हो गया। और इसमें भी रेसिप्रोकल ही है और साथ ही साथ जो मेन गौर करने वाला बात है कि ये सिंबल प्लस है और सेकंड का भी जो सिंबल है वो प्लस ही है। तो ये जो इसका फॉर्मेट है बिल्कुल वैसा ही है कि a plus one by a का जो वैल्यू k है तो a square plus one by a square का वैल्यू क्या होगा, ये आपसे पूछा गया। देखो इसे हम लोग ऐसे भी सोच सकते हैं कि जैसे अगर हम एक्स क्यूब का जो मान है वो हम a मान लिए, एक्स क्यूब को अगर हम a लिख दिए तो यह हो क्या जाएगा, तो यह हो जाएगा a plus one by a का जो वैल्यू है वो पाँच हो जाएगा। और जो पूछा जा रहा है आपसे वो क्या बन जाएगा, तो देखो इसे हम लोग लिख सकते थे एक्स क्यूब का square plus one by x cube का स्क्वायर। और अभी अभी हमने माना कि जो एक्स क्यूब का जो वैल्यू है, एक मिनट, हाँ, एक्स क्यूब का जो वैल्यू है वो ए है, तो यह वाला जो टर्म ए बन गया और एक्स क्यूब है ये भी ए बन गया। तो अब हम इसे लिखेंगे a square plus one by a square. और यहाँ पर हमने अभी सीखा है कि a square plus one by a square का जो वैल्यू है वो होता है के स्क्वायर माइनस टू, और के का जो वैल्यू इस क्वेश्चन में है वो आपका फाइव दिया हुआ है, तो फाइव का स्क्वायर माइनस टू, तो पाँच के स्क्वायर में से अगर दो माइनस करेंगे तो ये जो रिजल्ट है वो तेईस होगा।
तो आपको बस ध्यान में रखना है कि साइन सेम रखना है, साइन है जो सेम रहते हुए अगर पावर डबल हो रहा हो, पावर अगर आपका डबल हो रहा हो तो हम यूज करेंगे के स्क्वायर माइनस टू। चलिए अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। देखो क्वेश्चन क्या है कि x cube divided by y cube plus y cube divided by x cube का वैल्यू थ्री बाई टू और पूछा गया है एक्स के power six divided by y के पावर सिक्स प्लस वाई के power six divided by x के पावर सिक्स। तो यहाँ पर हमने गौर क्या किया कि ये जो पावर थ्री है और यहाँ पर पावर सिक्स है, तो पावर ठीक डबल हो गया। साइन चेक कर लेते हैं तो साइन यहाँ पर प्लस है, सेकंड में भी साइन आपका प्लस ही है, ठीक, और दोनों रेसिप्रोकल है। जैसे अगर मानना है तो मान के क्या मान लेंगे कि एक्स क्यू बटा वाई क्यू का वैल्यू अगर हमने ए माना तो वाई क्यू बटा एक्स क्यू का जो वैल्यू है वो वन बाई ए हो जाएगा। तो यह जो टर्म है वो हो जाएगा क्या कि a plus one by a is equal to three by two, और जो आपसे पूछा जा रहा है वो बन जाएगा a square plus one by a square. तो अब यहाँ पर हमने अभी सीखा है कि स्क्वायर वाले टर्म का वैल्यू के स्क्वायर माइनस टू, तो के का जगह पर हम पुट करेंगे three by two, three by two का square minus two, three by two मतलब नाइन बाई फोर माइनस टू। अब जब यहाँ से जब सॉल्व करेंगे तो यह जो वैल्यू आ जाएगा वन बाई फोर, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन कंप्लीट किए। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। चलो थर्टी एट में दिया हुआ है seven x plus one by five x is equal to nine और पूछा जा रहा है आपसे उनचास x square plus one by five x square का वैल्यू। तो अब यहाँ से हमने गौर किया कि यह स्क्वायर है वो आखिर है किसका, तो यह है सेवन एक्स का square plus one by five x का स्क्वायर, ठीक। चलिए इस केस में आपके लिए एक और फॉर्मूला है वो मैं बताता हूँ। जैसे यहाँ पर देख लो, अभी तक हमने देखा था कि a plus one by a का वैल्यू अगर के हो तो a square plus one by a square का जो वैल्यू है वो हो गया था के स्क्वायर माइनस टू। तो यहाँ पर गौर करने वाली बात है कि ये जो टर्म है बिल्कुल उसका ठीक उल्टा, पर यहाँ पर हमने देख रहा है कि एक में तो सेवन एक्स है और दूसरे में फाइव एक्स है, ठीक। तो बिल्कुल एक दूसरे के उल्टा नहीं है, यहाँ पर एक में सेवन एक्स और दूसरे में फाइव एक्स। यहाँ पर दो टर्म दिख रहा है, एक seven x plus one by five x. तो यहाँ पर हमने देखा कि चलो ये x x ये दोनों तो एक दूसरे का व्युत्क्रम है, पर x का जो कोफिशिएंट है, एक में कोफिशिएंट सेवन और दूसरे में कोफिशिएंट फाइव है, तो इसके लिए क्या फॉर्मूला होता है वो हम लोग समझते हैं।
सेवन
तो देख लो, एफ हम एक लिखते हैं अलग से फॉर्मूला, जैसे मान के चलो a x plus one by या ऐसे a x plus b by x is equal to k हो, तो अगर हम दोनों तरफ स्क्वायर कर दें तो हो क्या जाएगा, a square x square plus b square by x square plus two into a x into b by x is equal to k square. तो यहाँ से हमने x से x को कैंसिल कर दिया, तो a square x square plus b square by x square is equal to k square minus two a b. अब यहाँ से हम लोग देखें कि लास्ट स्टेप में क्या था, लास्ट वाले जो फार्मूला हमने सीखा था उसमें था के स्क्वायर माइनस टू और यहाँ पर आ गया k square minus two a b. और ये ए बी क्या है, तो ए बी एक एक्स का कोफिशिएंट और बी क्या है, तो वन बाई एक्स का कोफिशिएंट। तो अब हमें ध्यान में रखना है कि जो कोफिशिएंट है उसे हम लोग टू के साथ मल्टीप्लाई करके माइनस करेंगे, बस इतनी सी बात। तो अब यहाँ पर देख लो कि ये जो पूछा गया था seven x square plus one by five x square, तो इसका तो वैल्यू होगा के स्क्वायर माइनस टू। तो यहाँ पर माइनस टू ना यूज करके हम लोग यूज करेंगे टू ए बी, क्योंकि एक्स के साथ कुछ कोफिशिएंट भी है, ठीक। तो अब यहाँ पर देख लो के, के के जगह पर हम लोग पुट करेंगे नाइन, तो यह हो गया नाइन का स्क्वायर माइनस फार्मूले वाला टू इंटू ए, और ए क्या है, तो ए है जो आपका, ये जो ए है वो एक्स का कोफिशिएंट है यानी सेवन, तो हम लोग लिखेंगे two into seven into b, और यह जो बी है वो एक्स का कोफिशिएंट है, तो एक्स का कोफिशिएंट है वो है आपका वन बाई सेवन, हाँ वन बाई फाइव, तो seven into one by five.
फाइव
अब यहाँ से सॉल्व करते हैं तो नौ का स्क्वायर इक्यासी माइनस चौदह बटा पाँच, हम एलसीएम ले लिए पाँच, तो पाँच एलसीएम लेंगे तो होगा चार सौ पाँच माइनस चौदह, और जब इसे हम लोग हटाएंगे तो पाँच ये हो गया तीन सौ इक्यानवे बटा पाँच।
फाइव
तो इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी एट किए। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन भी उसी के जैसा ही है। हाँ, यहाँ पर क्वेश्चन है आपका four root under x plus one by five root under x is equal to x is equal to eight, और पूछा जा रहा है सोलह x plus one by पच्चीस एक्स। तो अब यहाँ पर देखो इसे हम लोग लिख क्या सकते हैं कि फोर रूट अंडर एक्स का whole square plus one by five root under x का होल स्क्वायर। और इसका हम वैल्यू तब निकाल सकते हैं जब मुझे four root x plus one by five root x का वैल्यू मालूम हो, और क्वेश्चन में इसी का जो वैल्यू एट दिया हुआ है। तो यहाँ से हम लोगों ने देखा है कि जब हम पावर को डबल करेंगे, पावर को डबल करेंगे तो फॉर्मूला हो जाता है क्या, के स्क्वायर माइनस टू। पर अगर कुछ कोफिशिएंट अलग से लगा हुआ दिखे तो उस केस में फॉर्मूला हो जाता है के square minus two A B. तो यहाँ पर फॉर्मूला के अनुसार आप बस वैल्यू पुट कर दो, eight square minus two into पहला एक्स रूट एक्स का coefficient four into A B, B यानी वन बाई फाइव, तो यहाँ पर हो गया वन बाई फाइव। अब यहाँ पर सॉल्व करो, आठ का स्क्वायर चौंसठ माइनस आठ बटा पाँच, चौंसठ पचे होता है तीन सौ बीस माइनस आठ बटा पाँच, तीन सौ बीस में से आठ जाएगा तीन सौ बारह, तीन सौ बारह बटा पाँच। तो इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन किए। चलो अब अब हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी। चलो फोर्टी में देख लो, हाँ ये फार्मूला आपको पहले याद होना चाहिए क्या कि अगर a minus one by A का वैल्यू के हो तो डबल पावर वाले a square plus one by A square का जो वैल्यू है वो होता है के स्क्वायर प्लस टू। हम आपको बहुत बार बता चुके कि ये जो माइनस है, अगर माइनस से अगर हमें माइनस वाले वैल्यू का यूज करेंगे तो क्वेश्चन में प्लस हो जाता है, और पावर जब डबल करना हो तो हमें प्लस टू ऐड करना होता है। चलिए तो अब इसी का यूज करेंगे। तो यहाँ पर देख लो ये सेवन है, सेवन है, और जो पूछा जा रहा है उसमें पावर फोर्टीन दिया हुआ है। अब साइन देख लो तो साइन यहाँ पर दिया हुआ है माइनस, और माइनस से हमें जाना है प्लस वाले टर्म में। तो जब हम माइनस का यूज करते हैं तो हमें डबल पावर वाले के केस में यूज करना होता है के स्क्वायर प्लस टू, यानी चार का स्क्वायर प्लस दो, तो चार का स्क्वायर सोलह, सोलह प्लस दो हो गया अठारह। तो x के पावर चौदह प्लस वन बाय एक्स के पावर चौदह का जो वैल्यू होगा वो हो जाएगा एटीन। चलिए अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। देख लो फोर्टी वन, फोर्टी वन में क्या बोला गया कि x का पावर 200 डिवाइडेड बाय y के पावर 200 माइनस y के पावर 200 डिवाइडेड बाय x के पावर 200 is equal to ten. और पूछा जा रहा है x के पावर 400 डिवाइडेड बाय y का पावर 400 प्लस y का पावर 400 डिवाइडेड बाय x के पावर 400। तो यहाँ पर हमने गौर किया क्या कि फर्स्ट केस में पावर 200 है और जो पूछा जा रहा है उसमें पावर 400 है। तो पावर यहाँ से हमने ऑब्जर्व किया क्या कि पावर है जो डबल हो गया। और अगर हम जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें अगर सिंगल सिंबल की बात करें, साइन की बात करें, तो वो आपका माइनस है। तो अगर हम माइनस वाले टर्म का यूज करते हैं, जैसे a minus one by A का वैल्यू अगर के हो तो स्क्वायर वाला जो टर्म है उसका जो वैल्यू हो जाता है वो के स्क्वायर प्लस टू। हाँ, तो इस केस में जो वैल्यू होगा वो होगा के स्क्वायर माइन के स्क्वायर प्लस टू, यानी के के जगह पर हमने टेन रखा, टेन का स्क्वायर प्लस टू, टेन का square hundred, hundred plus two, hundred plus two, ये हो गया वन जीरो टू।